नमस्कार, मैं आशुतोष आनंद और आप इस वक्त देख रहे हैं EXPRESSNEWS. जिस जगह पर हम मौजूद हैं ये अदानी पावर प्लांट का ये गेट है। बता दें कि बीते दिन एक महिला की जंगल में गला रेत कर हत्या कर दी गई थी, जिसके बाद आक्रोशित ग्रामीणों ने महिला के शव को अदानी पावर प्लांट के गेट पर लाकर यहाँ पर जाम कर रखा है। इन लोगों का कहना है कि सबसे पहले अपराधी को फांसी दिया जाए और अपराधी को ढूंढा जाए। दूसरी बात यह है कि यहाँ जो परिवार है उस परिवार की एक महिला ही थी जो परिवार का भरण पोषण करती थी। उनके पत, उनके पति हैं जो विकलांग है, कुछ करने में असक्षम हैं और छः बच्चे हैं। तो सबसे बड़ा सवाल उठता है कि ये छः बच्चों का भरण पोषण आखिर कैसे होगा। इस चीज़ को लेकर ग्रामीण काफ़ी आक्रोशित हैं कि आखिर दिन के 10 बजे कैसे किसी की हत्या कर दी जाती है, प्रशासन का खौफ क्यों नहीं है। बता दें कि बगल में ही प्रसा ओपी थाना यहाँ पर है, उसके बावजूद भी यहाँ पर ऐसी घटनाएँ होती हैं, जिसको लेकर के ग्रामीण काफ़ी आक्रोशित है। इनका कहना है कि कल घटना के बाद 2-3 घंटे बाद भी महिला के सबको टेंपू में ले गया है। ये भी बड़ा प्रश्न उठता है कि जहाँ पर की छोटी-मोटी घटना होने के बाद जिला प्रशासन या अडानी का जो है अ, एम्बुलेंस मौका वारदात पर पहुंचता है और यहाँ पर इतनी बड़ी घटना हो जाती है और डेढ़ दो घंटे के बाद भी महिला के शव को टेंपू में ले जाया जाता है। ये एक बड़ा सवाल खड़ा होता है। आप साफ तौर पर देख सकते हैं कि हमारे पीछे इस महिला का शव है और आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो है महिला का पूरा परिवार है। आप अगर हम बताएंगे एक दो तीन और एक एक चार और बता दें कि टोटल छः बच्चे हैं और इन सारे बच्चों का एकमात्र भरण पोषण करने वाले इनकी माँ थी, क्योंकि पिताजी विकलांग हैं, वो कुछ कर नहीं सकते हैं। इसके वजह से पूरे घर की जिम्मेवारी जो है उनके माता पर थी और उन्हीं कर दी गई। उन्हीं के साथ कल जो है निर्मम हत्या भी जंगल में कर दी गई है। एक और सवाल उठता है कि जिस प्रकार से उज्ज्वला गैस योजना पूरे भारत में फैला है, उसके बाद ऐसा क्या हो जाता है कि एक महिला को जलावन चुनने के लिए जंगल जाना पड़ता है। आखिर या तो फिर उस उज्ज्वला योजना का इस परिवार को लाभ नहीं मिल पाया है, या फिर अगर लाभ मिला है तो इस परिवार को उतना सामर्थ्य नहीं है कि उज्ज्वला गैस योजना को रिफिल कर सकें। ये बड़ा सवाल है कि ऐसी योजनाओं का आखिर फ़ायदा क्या होता है जब एक आम इंसान, एक गरीब इंसान उसका लाभ ही नहीं उठा पाए। आइए यहाँ पर इनके घर वाले इनसे बात करते हैं कि आखिर क्या मांग है। क्या नाम हुआ आपका?
काजल कुमारी।
आ, आ, क्या मांग है आप लोगों का?
सत्तर लाख मांग है, सत्तर लाख मांग है, प्लस में घर घर का भरण पोषण का होना चाहिए। और इसके साथ क्या न्याय इसका होना चाहिए, न्याय होना चाहिए।
यहाँ पर कुछ और भी लोग हैं, इनसे भी बात करेंगे। क्या नाम हुआ?
मेरा नाम प्रहलाद मंडल हुआ।
कहाँ के हैं?
यहीं का हूँ।
यही का है। क्या आप लोग जो आज यहाँ पर आए, क्या मांग है?
मांग क्या रहेगा, जैसे जो इसको हत्या किया उसको सामने ला के फांसी का सजा हम लोग चाहते हैं कि जब इस तरह ऐसे तो हर आदमी इंसान का माँ बहन निकलता है, तब तो उसको क्या करेगा, ऐसे मार के ख़त्म कर देगा। उसके लिए पकड़ के हम लोग को दिखाइए, आपका सीसी कैमरा जब लगा है तो दिखाइए आप लोग, और हम लोग क्या मांग करेंगे इससे पहले।
मेरा भाभी का कैसे आठ बजे निकले थे घर से। मेरा भैया।
आप देख सकते हैं कि इनके पति है, पैर से लाचार है और चल नहीं पा रहे हैं और <clears throat> किसी तरह घर का हम समझ रहे समझ रहे हैं, इसको दिखाने की दिखाने की ज़रूरत नहीं है। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम सर सुनील पंडित हुआ।
कल जो ये घटना हुई आप कहाँ थे?
हम थे सर ये आठ बजे निकला था, अगर हम गोड्डा से ले गए थे सर फ़ोटो स्टेट करवाने के लिए, इसका डॉक्टर के लिए इलाज करने के लिए बोला था पटना में advance plastic surgery doctor Sanjay Kumar था, उसी से बात किए थे तो बोला क्या इसका फ़ोटो एक्सरे भेज दीजिए और इसका जख्म का घाव भेज दीजिए, देखते हैं जिस जिस तरह स्थिति होगा उसके हालात पे आपको बुलाया जाएगा। तो तो उसके बाद जो हम वहाँ गोड्डा चले गए, निदान चले गए। निदान से हम करीब साढ़े बारह बजे वहाँ से घूमे। वहाँ से घूमने के बाद जो है उसके बाद घर में आए तो बच्चा सभी था, दो लड़, दो लड़का था, तीन लड़की, दो लड़की था घर में। पूछे पूछे मम्मी आया है? तो बोला कि नहीं मम्मी नहीं आया अभी तक। इसको कभी कल माथा में चक्कर उठता था, हम सोचे क्या कि इसको कभी हो सकता है चक्कर हो सकता होगा तो गिर गया गिर गया पड़ गया होगा। तो मैं अपना बड़े वाला लड़का को भेजे। उसके बाद इधर उधर देख लिया, किनारे उनारे बस नहीं मिला। हमको हमको आकर बोला। उसके बाद हम और दोनों लड़का और एगो मेरा चचेरा भाई चारों गए खोजने के लिए कि देखें क्या जंगल में कहीं गिर गया, झाड़ बिरना में क्या बच्चा था नहीं घुसा। तो हम लोग गए चारों चार दिशा में चले गए। तो मेरा बड़ा लड़का और मेरा चचेरा भाई दोनों एक साइड गए और हम और छोटा ये वाला लड़का जो है दोनों एक साइड में गए। तो देख घूम घूम के खोजे। उसके बाद आधा पौने घंटा के बाद हमको जो है ये बड़ा लड़का पहले यही देखा है कि बोझा इधर फेंका हुआ है और मम्मी उधर हत्या करके छुरा भोंक के मार के फेंक दिया है।
अभी आप लोग क्या चाहते
अभी हम चाहते हैं सर मेरा जो है ज़मीन भी चला गया।
हैं? कहाँ चला गया आपका?
अदानी पावर प्लांट में से। हाँ गया सर, गया रैयत है और इसमें कोई नौ, नौकरी भी नहीं मिला है। नौकरी हम तो नहीं कर पाते, लेकिन मेरा भी नहीं है। हम नौकरी एक बच्चे के लिए एक खोजते हैं और मेरा एक पेंशन होना चाहिए।
कितना जमीन गया?
ज़मीन मेरा मेरा पिताजी का था, मेरा हिस्सा था दस कट्ठा था, वो चला गया। अब ज़मीन जो है घर बारी घर बनाने के लिए कट्ठा है, वही बचा हुआ है। हाँ बाकी।
आप साफ तौर पर देख रहे हैं कि बड़ा बेटा है, इसके लिए नौकरी और कुछ पैसे इनको चाहिए और इनके इलाज के लिए इनका उचित जो होता है वो किया जाए। इन सारी मांगों को लेकर आज यहाँ पर ये लोग उपस्थित हैं और अब देखना यह दिलचस्प होगा कि आज के जाम के बाद प्रशासन इस पर क्या कदम उठाती है। बने रहें ऐसे ही तमाम खबरों के लिए और देखते रहें EXPRESSNEWS.